Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे Deepak fertilizers and petrochemicals corporation limited इस स्टॉक के बारे में। 52 वीक का हाई है 724.80, 52 वीक का लो है 343.55। क्वांटिटी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड हुई थी एक लाख संतानवे हज़ार तीन सौ छियासी, डिलीवरी क्वांटिटी निन्यानवे हज़ार चार सौ छियालीस, delivery percentage fifty point three eight percent. Delivery percentage तो अच्छी है बट डिलीवरी बेस सेलिंग है ना कि buying. तो मार्केट कैप है 7,625 करोड़ की, डेट है 2656 करोड़ का, प्लेज परसेंटेज 90.46%। आप ये देख पा रहे होगे डेटा 94.90.6% की प्लेज परसेंटेज है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हो क्या हो सकता है स्टॉक के अंदर। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं प्रमोटर्स की, लास्ट थ्री क्वार्टर में 53.06 से 47.58 ये गिर चुकी है। एफ I I's की 1.57 से 14.29 ये बढ़ी है। डी I I's 4.95 से 1.56 डी I I की घट चुकी है। पब्लिक यानी रिटेलर्स 40.42 से 36.56 ये भी घट चुकी है। देखा जाए इस स्टॉक में एफ I I's bullish है, प्रमोटर्स ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, बट डी I I's और पब्लिक यानी रिटेलर्स दोनों की शेयर होल्डिंग कम हुई है। तो chart पे बात करते हैं, ये इस स्टॉक का वन वीक का chart, वन वीक के chart में आर एस आई है 56, ये है वन डे का chart, one day के chart में आर एस आई है 48, और ये है इस स्टॉक का वन आवर का chart, one hour के chart में आर एस आई है 28। तो वन आवर के chart में तो ओवरसोल्ड जोन में जा चुकी है, इसमें अभी गई नहीं है और वीकली में भी नहीं गई है। देखा जाए यहाँ पे 725 के आसपास में हाई लगाया है और लो इसका 343 के आसपास में है यहाँ पे। तो ये वीकली chart है, हम डेली chart में बात करते हैं। ये इसमें अलर्ट जो मैंने लिखा हुआ है अपने वीडियो के थंबनेल पे, उसका मतलब बताते हैं। तो वन डे के chart में अगर आप देखेंगे, यहाँ पे एक स्विंग है, ये एक स्विंग है और ये एक स्विंग है। आपको ये head and shoulder pattern नहीं दिख रहा? आपको लगता है, जिनको लगता है head and shoulder pattern है, आप वीडियो कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं, अपना व्यू दे सकते हैं कि ये head and shoulder pattern है या नहीं है। यहाँ पे ट्रेंड लाइन, नीचे ट्रेंड लाइन है, आप क्लियरली देख सकते हैं। थोड़ा सा पीछे चलते हैं, वन डे के chart में देखिए यहाँ पे 490 के आसपास में ये एक बहुत बड़ा सपोर्ट हो सकता है इस स्टॉक के बारे में। अभी स्टॉक 632.75 पे है।
तो जो लोग इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म की सोच रहे हैं या इन्वेस्टमेंट करने के लिए सोच रहे हैं, अभी प्लीज़ आप इसी स्टॉक से दूर रहिए, क्योंकि इस स्टॉक में आप देख रहे होगे वन डे के चार्ट में है सिक्स डेज से कंटिन्यू सेलिंग है, सिक्स डेज। यहाँ पे अगर मैं बात करना चाहूँ ये टेल की, इस टेल के बारे में मैंने अभी रिसेंट में वीडियो बनाई थी परसिस्टेंट सिस्टम की, वहाँ पे लोगों को समझ में आ गया होगा टेल नीचे पूरा करने के लिए कैसे आते हैं। या फिर उससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी आईआरसीटीसी के ऊपर, वहाँ भी टेल पूरा हुआ, नीचे टेल पूरा हुआ। अभी एक टेल ये है, एक टेल ये है, अभी टेल बहुत सारे बाकी बचे हुए हैं जो पूरे होने नीचे। तो ये तो थी टेल के बारे में इंफॉर्मेशन, जो किसी भी कैंडल का टेल है वो पूरा करेगी ही कैंडल। लेकिन अभी इस स्टॉक में क्या कर सकते हैं, जो लोग अब ऊपर के लेवल पे इन्वेस्टेड हैं, अब आप पैनिक मत कीजिए, क्योंकि अब अगर आप लॉस बुक करके निकलेंगे तो बहुत ज़्यादा लॉस हो चुका होगा आपको। अब आप इसी स्टॉक को सिर्फ वेट एंड वॉच ही कर सकते हैं। हो सकता है अपकमिंग मंथ्स में फिर इसके बाद इसी स्टॉक में रिवर्सल आए। बट जो लोग इसी स्टॉक को फ्रेश एंट्री के लिए देख रहे हैं, फ्रेश इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं, इसी स्टॉक से दूर रहिए। जो लोग इंट्राडे देखना चाह रहे हैं, इंट्राडे करना चाह रहे हैं, यहाँ पे ये स्टॉक जैसे अगर आप देखिए सिक्स कैंडल्स बनी है रेड, तो यहाँ पे एक पुल बैक आ सकता है अपसाइड में, या फिर एक डोजी टाइप की कैंडल बन सकती है जो ग्रीन होगी, जो, जो सिर्फ लोगों को ललचा सकती है कि हाँ अब इसमें buying हैपनिंग हो रही है। तो ये इस चीज़ से दूर रहना। जब भी अगर यहाँ पे डोजी बन जाती है वन डे के चार्ट में, तो नेक्स्ट डे में जैसे ही उस डोजी का लो ब्रेक होता है, आप इस स्टॉक को इमीडिएटली शॉर्ट कीजिए। नीचे का target six one eight six twenty के आसपास हो सकते हैं। लेकिन क्योंकि इस स्टॉक में ना तो कोई सी ई पी ई है, ना इस स्टॉक का कोई फ्यूचर है, तो आप इस स्टॉक को डे टू डे में इंट्राडे ही कर सकते हैं। और बाकी जो लोग फ्रेश इन्वेस्टमेंट देखना चाह रहे हैं, यहाँ पे अगर मैं इस कैंडल के बारे में बात करता हूँ, जो ये विक है, अगर नीचे का इसका सपोर्ट है तो यहाँ पे देखिए दो सपोर्ट है, यहाँ दिख रहा होगा 557, तो नीचे 557 तक तो आएगा ही आएगा। उसके बाद और नीचे का जो सपोर्ट है वो 463 भी दिखा रहा है, जबकि मैं बता रहा हूँ कि 490 के आसपास में इसका अच्छा सपोर्ट है, क्योंकि जितने भी नीचे के सपोर्ट हैं, ये कैंडल का सपोर्ट हो गया, ये हो गया, ये हो गया, या फिर ये हो गया, इन सबको मीट करने स्टॉक आ सकता है। एक बड़ी गिरावट हो सकती है इस स्टॉक के अंदर, क्योंकि जब भी head and shoulder pattern बनता है इस टाइप में ही होगा। और जैसे ही ये जो आपका 557 का लेवल है ये नीचे ब्रेक होता है तो ये बहुत बड़ा फॉल होगा एक साथ, बहुत तेज़ी से होगा, और वो एक ही दिन में भी हो सकता है। तो इस स्टॉक में आप सिर्फ इंट्राडे कर सकते हैं, वो भी शॉर्ट, ना कि लॉन्ग। लॉन्ग के लिए ये स्टॉक अगर आप देख रहे होगे, देखो यहाँ पे एक डोजी टाइप बनाई, यहाँ लो ब्रेक हुआ, बहुत तेज़ी से नीचे आया, डेली टू डेली नीचे आ रहा, आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे एक डोजी टाइप ऑफ कैंडल बनाई, उसके बाद लो ब्रेक हुआ नीचे।
तो फिर इसने यहीं पे ही सपोर्ट लिया। देखो यहाँ पे इस कैंडल का लो के आसपास में यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है, ठीक है। यहाँ पे जब ये ऊपर गया, नीचे आया तो फिर यहीं पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर वापस आया, इस कैंडल का लो का जो सपोर्ट है वो यहाँ लिया, उसके बाद ऊपर गया, उसके बाद से अब नीचे, तो हो सकता है यहाँ पे सपोर्ट ले ले 520 के आसपास में। लेकिन head and shoulder pattern में क्या है कि जितने भी नीचे के स्विंग्स होते हैं, जितने भी नीचे के स्विंग है, जैसे ये स्विंग है, ये स्विंग है, ये स्विंग है, ये स्विंग है, यहाँ पे सपोर्ट कहीं भी ले सकता है ये। तो अपसाइड तो मूवमेंट है ही नहीं, क्योंकि head and shoulder pattern में यही होता है कि अपसाइड मूवमेंट में नहीं होगा, नीचे के जितने भी सपोर्ट होंगे उन सबको मीट करने ही आएगा ये स्टॉक। तो ये एक सिर्फ सजेशन है मेरा, बाकी आप देखिए इस चार्ट को और देखिए इस स्टॉक को कैसे मूव करता है, और उसके बाद से आप अपना डिसीजन इस स्टॉक में ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। कोई क्वेरी क्वेश्चन है आप वीडियो कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं, और मेरा टेलीग्राम चैनल है, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.